हेलो गाइस, अब हम करते हैं example 4। देखने में थोड़ा सा लंबा है बस, ठीक है, करने में वही इजी पीजी, ठीक है। ये चीज़ें देखने में लंबी हैं बस, और करने में तो ये ऐसे हैं कि बस पूछो ही मत, ठीक है। और देखो क्वेश्चन भी कितना मस्त है एकदम, पढ़ने में भी मज़ा आएगा इसे। From a point P on the ground, ground पे एक पॉइंट है पी, ये रहा, आंखों से देख लो। The angle of elevation of the top of a 10 metre tall building, ये बिल्डिंग ये रही, ये बिल्डिंग है 10 मीटर लंबी, ये रही 10 मीटर ऊंची, ठीक है। इज़ 30 डिग्री, ये रहा 30 डिग्री है। इस बिल्डिंग से जो एंगल बनेगा ना वो 30 डिग्री है। द फ्लैग होइस्टेड, एक फ्लैग जो है फहराया जाता है, झंडा फहराया जाता है। अ फ्लैग होइस्टेड, झंडा फहराया गया at the top of the building, यहाँ से बिल्डिंग के टॉप पे मैंने यहाँ झंडा गाड़ दिया। फ्लैग होइस्टिंग का मतलब झंडा गाड़ना, ठीक है। And the angle of elevation of the top of the flag staff, ये जो है ये फ्लैग की जो डंडी है ये, ये, ये यहाँ से यहाँ तक की बी डी, और इसका जो टॉप है यहाँ से लेके यहाँ तक का एंगल जो है ये 45 डिग्री है, ठीक है। Find the length of the flag staff, इसकी जो लेंथ बताओ, तो इसकी लेंथ मान लो एक्स, एक्स मान लो इसे यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, ओके कोई बात नहीं। अब क्या करना है, and the distance of the building from the point P, और बिल्डिंग की जो डिस्टेंस है यहाँ से ये भी बताओ, ए ये पी ये भी बताओ, ठीक है। अब ये देखो ये तो कंफ्यूजिंग सा, कंफ्यूजिंग कुछ भी नहीं है, ठीक है, एक एक करके करेंगे। ये मान ली वाई, वाई भी पूछा है और एक्स भी पूछा है। तो अब मुझे ये बताओ सॉल्यूशन, इस ट्रायंगल को देखो, इन ट्रायंगल पी ए बी, इस वाले में ए, इसमें ये रहा, ये तो 10 दे रखी है, ये वाई दे रखी है, और पी इसके हिसाब से देखें अगर हम 30 के हिसाब से, तो ये तो हुई परपेंडिकुलर और ये हुई बेस। तो जहाँ पर परपेंडिकुलर वन बेस होता है वहाँ पर लेते हैं हम टेन थीटा। कितनी बार बता दिया मैंने ये तुम्हें, टेन तीस इक्वल टू परपेंडिकुलर है 10 और बेस है वाई, वाई को इधर पहुँचाओ, ठीक है, इसकी वैल्यू क्या होती है one by root three, root three पहुँचेगा ऊपर। अब अगर उसने दे दिया कि रूट थ्री को one point seven three two ले लो तो ले लो, नहीं दिया तो मत लो, नहीं दिया तब भी ले लो। देखो याद होना चाहिए मतलब कि रूट थ्री की वैल्यू है one point seven three two और आंसर आ जाएगा 17.32 मीटर, ठीक है। यहाँ तक हो गया आसान। अब क्या पूछा है फिर उसने, क्या पूछा है कि मुझे इसकी भी लेंथ बताओ फ्लैग होस्ट की, फ्लैग स्टाफ की, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो अब मुझे, अब ये बड़ा वाला जो ट्रायंगल है अब पी ए डी में एंगल देखो कितना है, पैंतालीस का, ठीक है। तो लगाओ tan theta equal to perpendicular upon base. अब एंगल है पैंतालीस, और पैंतालीस के एंगल के हिसाब से परपेंडिकुलर कितना है ये टोटल ए डी, यानी कि दस प्लस एक्स। ये है यहाँ सोचने वाली बात। और बी कितना है, बेस वाई, वाई हम निकाल ही चुके हैं पीछे, ये लो टेन पैंतालीस की वैल्यू वन, तो ये गुना हो जाएगी इसमें टेन प्लस एक्स, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी सत्रह पॉइंट बत्तीस माइनस टेन, तो कितना आ जाएगा सत्रह में से अगर दस गए तो सात बचा, एक है एक्स और एक है वाई। तो मेरे दोस्तों एक्स यानी कि फ्लैग स्टाफ की जो वो है लेंथ एक्स सात पॉइंट थ्री टू मीटर है, और इसकी जो यहाँ से यहाँ तक दूरी है वो सत्रह पॉइंट दो, ठीक है। बताओ आसान था क्वेश्चन, बस सिर्फ देखने में लंबा है, ठीक है, बाकी समझने में आसान है। अगर देखो मज़ा आया हो वीडियो में तो मेरे दोस्तों सब्सक्राइब करो और शेयर करो, ठीक है मेरे दोस्तों। लेकिन क्या क्या करना है, साथ में कमेंट भी करनी है मुझे कि हाँ मज़ा आ गया भाई, कि तू तो अपना भाई निकला यार, तूने अच्छे से पढ़ाया है। इस तरह से कुछ भी लिख दिया करो यार, मुझे बस चाहिए लिखा हुआ, कुछ भी लिखो मेरे बारे में, ठीक है। मेहनत कर रहा हूँ तुम्हारे लिए, ये भी कहो कि भाई तेरी मेहनत सही थी या कैसी थी, बताओ, ठीक है। चलो शेयर करो अच्छे से एकदम गजब तरीके से।